मेरा नाम मोहम्मद Inayathulla Sharif है। ये मेरी वाइफ है जिनका नाम शाइस्ता है। मेरी वाइफ दो नाइनटीन नाइन्टी टू से डायबिटिक पेशेंट है। ये पहले बहुत अच्छी वॉकिंग करती थी, तकरीबन एक घंटा डेली वॉकिंग करने वाली मेरी वाइफ। अचानक इनको टू थाउजेंड फोर में ऐसा मालूम हो गया कि भाई कुछ प्रॉब्लम हो गया है इनको, डायबिटिक प्रॉब्लम। इससे पहले इनको मालूम तो था लेकिन इलाज वगैरह चल ही रहा था और इलाज वगैरह भी कराए, बहुत कुछ होने के बावजूद भी है ना कुछ ठीक नहीं हुआ। और कई doctors बताए कि इनका एक किडनी स्क्वीज़ हो गया है जिसको निकाल देना है। तो हम लोगों ने इन, इन्होंने ख़ासकर उसके ऊपर नहीं, नहीं इनकार कर दिए कि किडनी नहीं निकालते बोलकर। बहरहाल काम सब चल रहा था, मेडिकेशन भी चल रही थी, सब कुछ हो रहा था, लेकिन डे बाय डे इनके है ना तकलीफ़ बढ़ती ही जा रही थी। उसके बाद में doctors का एडवाइस था कि medicine से ही काम चलाएंगे, लेकिन वो नहीं हो सका। फिर उसके बाद में doctors ने बोले कि भाई आपको किडनी यानी कि डायबिटिक बहुत यानी शुगर बहुत बढ़ती जा रही है, इंसुलिन कंपलसरी है, इंसुलिन लेकर चला रहे थे। हम टू थाउजेंड एट में सऊदी अरब गए, जहाँ पर उम्रा के लिए गए, हमारा पिलग्रिमेज के लिए गए। वहाँ पर इनका तबीयत बहुत ख़राब हो गया, बुखार आ गया और सर्दी ज़ुकाम बुखार होने की वजह से वहाँ पर उन्होंने कुछ भी नहीं कर सके, सिर्फ एक उम्रा किया और वापस हो गए। एक साल तक कुछ भी नहीं हो सका। फिर अचानक टू थाउजेंड नाइन में हमको ये मालूम हुआ कि इनको है ना कुछ कार्डियक प्रॉब्लम हो गया अचानक। तो इसी care में आकर डॉक्टर गोकुल Reddy उस टाइम में थे यहाँ पर, उनके ज़ेर इलाज रहे और वो बहुत अच्छा इलाज करने के बाद में फिर और एक दो तीन महीने के बाद में फिर एक बार उनको कुछ किडनी का प्रॉब्लम हो गया। तो यहाँ पर फिर दोबारा हम किडनी के प्रॉब्लम की वजह से एडमिट होना पड़ा। उस टाइम में डॉक्टर सुरेश कुमार भी थे, सब कुछ, और दूसरे भी doctors थे। इनको है ना हाथ पर फिस्टोला कर लेने के लिए एडवाइस किए, लेकिन ये इनके इनका थोड़ा आ, मानना था कि नहीं मैं है ना ऐसे ही कोशिश करके medicine पर और वॉकिंग करके ही ठीक हो जाऊंगी, लेकिन वो नहीं हो सका। ऐसे ही दो तीन बार हो गया। उसके बाद में है ना फिर मजबूरी में हमको एक साल से तो अभी कंटिन्यू यानी यही किडनी के प्रॉब्लम में चल रहे हैं और लामहला हमको ये, ये हाथ पर फिस्टोला भी करना पड़ा। ये डॉक्टर सुरेश कुमार साहब के एडवाइस पर फिस्टोला किए यहाँ पर ही और अभी तकरीबन एक साल से तो डायलिसिस पर हैं। पहले जब हम देखते थे कि यानी डायलिसिस इस बहुत डेंजर है, डेंजर है इन साइकोलॉजिकल इफेक्ट जो था हमको कि कुछ समझ में नहीं आता था। यहाँ से जब हम गुजरते थे, सिर्फ इस रूम के सामने से जब गुजरते थे तो एक किस्म का डर पैदा हो जाता था कि ये, ये ट्यूबिंग वगैरह देखकर, पेशेंट्स को इधर देखकर, मशीन्स वगैरह देखकर है ना, सब घबराए। मैं खुद भी घबरा जाता था और ये तो बहुत ही ज़्यादा घबराते थे। लेकिन जब और लास्ट ईयर जब इनको मजबूर में हमको डायलिसिस करना पड़ा, तब पता चला कि भाई dialysis is not harmful, it's a very nice medication. तो जब जब से जब जब से जो डायलिसिस शुरू हुआ अभी तक भी डायलिसिस पर ही हैं और अच्छा अच्छी तरीके से हैं। यहाँ पर यहाँ के जो भी डॉक्टर्स हैं, technicians हैं, sisters वगैरह हैं और दूसरा जितना भी स्टाफ है बहुत ही बहुत कोऑपरेटिव है और हम जितना भी उनकी तारीफ़ करें, खैर तारीफ़ बोल के नहीं है ये बात, लेकिन यहाँ का जो सिस्टम है बहुत ही बेहतरीन है। पहले तो इतना बेहतर था कि जैसा ही आ, कोई पेशेंट आता उसको कोई भी किस्म की वहाँ पर है ना एंट्री करने की ज़रूरत ही नहीं थी। डायरेक्टली आए, Emergency में आए, उसको सीधा यानी पेमेंट वगैरह कोई करने की ज़रूरत भी नहीं थी। डायरेक्ट Emergency में आते थे, वहाँ से सीधा अगर हमको आई सी यू में भी जाना है तो आई सी यू में सीधा हमको लेकर चले जाते थे। बाद में वो सब कुछ फॉर्मेलिटीज़ पूरी होती थी। तो इस लिहाज से हमको ये हॉस्पिटल बहुत ही पसंद आया।